मार्केट के अंदर न्यूज़ के चलते कभी शेयर जो हैं अपसाइड डायरेक्शन में मूव होते हुए आप लोगों को दिखाई देंगे और कभी इन्हीं न्यूज़ के चलते डाउन साइड में भी देखने के लिए मिलेंगे। तो क्या आप लोगों को इन न्यूज़ के चलते किसी शेयर को बाय या सेल करना चाहिए? क्या आपको इन न्यूज़ को बहुत ज़्यादा तवज्जो देनी चाहिए? तो आज का जो ये वीडियो है दोस्तों, इसी चीज़ पे फोकस्ड है। हम आप लोगों को यहाँ पे टोटल दो शेयर बताने वाले हैं, जहाँ पे एक Green Energy से रिलेटेड शेयर है, एक एनर्जी एक्सचेंज के बारे में भी साथ में इंफॉर्मेशन देने वाले हैं। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का स्टार्ट Investment में। और आज का जो ये वीडियो है काफ़ी इन्फॉर्मेटिव, काफ़ी पावर पैक आप लोगों के लिए होने वाला है। आज के दिन अगर हम बात करें शेयर मार्केट की, सेंसेक्स की, जब जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ उस टाइम पे मार्केट एकदम साइडवेज मोमेंटम दिखा रहा है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप लोग यहाँ पे देखेंगे तो मार्जिनली डाउन है सेंसेक्स और जो यहाँ पे निफ्टी 50 है वो मार्जिनली अप है। तो देखने के लिए नहीं मिला है, रेंज बाउंड आज जो है मार्केट रहा है। इसके पीछे जो भी वजह हों हमें उस पर ज़्यादा फोकस करना नहीं है। अगर आप एक लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टर हैं, अगर आप ग्रोथ स्टॉक्स को पकड़ते हैं, अच्छे शेयर्स को बाय करते हैं लंबे टाइम के लिए, तो आप लोगों को ये चीज़ें जो कि एकदम शॉर्ट टर्म में वॉलेटिलिटी लेके आती है मार्केट में, उनके ऊपर फोकस ना करके हमेशा अपनी स्टडी पे फोकस करना है और वो शेयर खरीदते चले जाने हैं जो लंबे टाइम में आपको अच्छा रिटर्न्स दें। वो कैसे पता लगेगा? जब उनके फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग होंगे। और फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग होंगे ये कैसे पता लगेगा? आपको कंपनी का बिजनेस एनालिसिस करना होगा, उसका मैनेजमेंट पढ़ना होगा, उसके फाइनेंशियल आंकड़े देखने होंगे कि कैसे उसके प्रोडक्ट और सर्विसेज को इवेल्युएट करना होगा। तो ये सारी की सारी प्रोसेस से जब आप गुजरते हैं तो तब बिल्कुल आपके चांसेस बन जाते हैं मल्टीबैगर ढूंढने के। तो आज का जो ये वीडियो दोस्तों, सबसे पहले हम IEX के बारे में इंफॉर्मेशन आप लोगों को देने वाले हैं, यानी कि इंडियन एनर्जी एक्सचेंज का जो शेयर है आज के दिन यहाँ पे ज़बरदस्त गिरावट देखने के लिए मिली। ऑलमोस्ट जो है 11.43 परसेंटेज की गिरावट जो है यहाँ पे देखने के लिए मिली इस शेयर के अंदर। अपने 52 वीक के हाई पे ये पहुंचा दो सौ चवालीस रुपये आज ही, और आज ही गिर गया। ऐसा क्यों हुआ? केवल एक न्यूज़ के चलते ऐसा हुआ है। वो न्यूज़ कितने हद तक इम्पोर्टेंट है IEX के लिए वो भी हम जानेंगे, लेकिन पहले हम जानते हैं कि IEX करती क्या है। तो सबसे पहले तो ये इंडिया की पहली इंडियन जो है एनर्जी एक्सचेंज लाइसेंस्ड कंपनी है, जिसको कि लाइसेंस मिला हुआ है सेंट्रल इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी कमीशन से। अब भैया ये होता क्या है एक्सचेंज? एक्सचेंज एक ऐसा प्लेटफॉर्म मान लीजिए जहाँ पे कि इलेक्ट्रिसिटी को बाय और सेल करने के लिए आप डिमांड डाल सकते हैं, चाहे आपको बाय करना है सेल करना है। ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी, साथ ही साथ रिन्यूएबल एनर्जी सर्टिफिकेट्स और इलेक्ट्रिसिटी सेविंग सर्टिफिकेट्स की जो है डिमांड पूरी की जाती है, बाय और सेल किया जाता है। ऐसा ये प्लेटफॉर्म है। इंडिया के अंदर ऐसे कितने प्लेटफॉर्म हैं वो मैं आप लोगों को सब्सिक्वेंटली बताने वाला हूं। लेकिन अगर बात करते हैं यहाँ पे IEX के बारे में, तो इसका जो है इलेक्ट्रिसिटी एक्सचेंज में अगर देखा जाए तो मोनोपोली है। ऑलमोस्ट 90% मार्केट शेयर इसी के पास है। और जिस न्यूज़ के चलते जिस न्यूज़ के चलते शेयर गिरा वो है कपलिंग की न्यूज़। जी हाँ दोस्तों, कपलिंग के बारे में भी आप लोगों को बताऊंगा, लेकिन पहले दिखा देता हूं कि IEX कहां से कितनी इनकम कमाता है। ट्रांजैक्शन फीस यानी कि इसके प्लेटफॉर्म को यूज़ करके जो बाय और सेल ऑर्डर एग्जीक्यूट होते हैं उसके लिए ट्रांजैक्शन फीस चार्ज जो करता है उससे इसका रेवेन्यू जनरेट होता है 78% का। एडमिशन एंड एनुअल फीस है 4% की और अदर इनकम से आती है 18%। जैसे कि मैंने कहा था कि more than 90% market share है, तो 94% मार्केट शेयर है इसके पास। तीन कंपनियां जो हैं मार्केट में हैं अभी, जैसे कि IEX है, PXIL है और IEX, ये जो हैं तीन अलग-अलग कंपनियां हैं। तो यहाँ पे IEX को अभी तक क्या है मोनोपोली, और जो तीसरी कंपनी है वो है HPX, जिसको प्रमोट कर रहे हैं BSE, PSE P T C India और ICICI bank, जो कि 2022 में जो है स्टार्ट हुई है। अब दोस्तों कपलिंग की जो न्यूज़ है, क्या वो न्यूज़ नई है? नहीं, कपलिंग की न्यूज़ बहुत पहले से चल रही है। इसी साल यानी कि फरवरी दो हज़ार चौबीस में, यानी कि 7 फरवरी 2024 को भी ये न्यूज़ आई थी। उस दिन जो है शेयर मार्केट के अंदर जब ये कपलिंग की न्यूज़ आई तो उस दिन भी शेयर मार्केट के अंदर जो है IEX गिरा था और दो दिन के अंदर ये 23% क्रैश हुआ था फरवरी 2024 में। और अभी आज के दिन 11% क्रैक हुआ है। हो सकता है कि टुमारो और ये क्रैक हो इस न्यूज़ के चलते। अब दोस्तों न्यूज़ के ऊपर हम फोकस आते हैं कि ये बहुत पहले से एक्चुअली गवर्नमेंट चाहती है कि मार्केट कपलिंग हो। अब मार्केट कपलिंग होती क्या है भैया? मार्केट कपलिंग का मतलब यहाँ पे ये है, जैसे कि अलग-अलग एक्सचेंज है, जैसे कि हमने आप लोगों को बताया यहाँ पे टोटल तीन एक्सचेंज हैं। IEX यहाँ पे काम कर रहा है, PXIL काम कर रहा है, HPX काम कर रहा है। हर जगह पे प्राइस डिस्कवरी जो होती है इलेक्ट्रिसिटी की अलग-अलग होती है। हाँ, ये केवल पैसों में ही डिफरेंट होती है। एक जगह जैसे एक जगह दस रुपए की तो दूसरी जगह दस रुपये दो पैसे, इतना ही डिफरेंस यहाँ पे होता है। लेकिन गवर्नमेंट चाहती है कि ये जो डाइवर्सिटी है, अलग-अलग रेट है हर जगह, वो ना रहे और इसको हटाने के लिए गवर्नमेंट चाहती है कि मार्केट कपलिंग शुरू हो जाए। यानी कि आप लोग किसी भी एक्सचेंज पे डिमांड डालिए, उस डिमांड को और उस उस डिमांड को पूरा करने के लिए एक दूसरे प्लेटफॉर्म पे आया जाएगा जहाँ पे पता लगेगा कि डिमांड कितनी है, हमारे पास जो है अभी सप्लाई कितनी है, और एक जो रेट है इस अलग प्लेटफॉर्म पे निकाला जाएगा। अभी तक क्या होता है कि हर प्लेटफॉर्म अपना, हर प्लेटफॉर्म का अपना अलग-अलग रेट होता है। तो रेट यानी कि प्राइस डिस्कवरी के लिए जो है अलग एक मैकेनिज्म बनाया जाएगा और एक ही प्राइस जो है अक्रॉस दी एक्सचेंजेस होगा। यही मार्केट कपलिंग है और यही चाहती है गवर्नमेंट बहुत पहले से। पहले भी न्यूज़ आई थी फरवरी 2007 में, वहाँ पे भी मार्केट में शेयर क्रैश हुआ था। मार्केट कपलिंग के बारे में पूरा का पूरा आप लोग यहाँ पे जो है स्टेप बाय स्टेप जो है वीडियो को पॉज करके रीड कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। जिस्ट मैंने आप लोगों को इसका बता दिया है। दोस्तों इस तरह के वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है। वीडियो को लाइक ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा जो है वीडियो को शेयर करें और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर मार्केट कपलिंग देखें तो भैया गवर्नमेंट चाह रही है इस तरह का प्लेटफॉर्म हो कि मोनोपोली किसी की ना रहे और सभी जगह पे क्या हो, एक ही रेट हो, बिल्कुल एक ही रेट हो। अब ये मार्केट कपलिंग गवर्नमेंट इतना ज़्यादा क्यों चाह रही है कि मार्केट कपलिंग जल्दी से जल्दी जो है यहाँ पे लागू हो जाए? भैया 2030 तक आप लोगों को पता है गवर्नमेंट का टारगेट है जो है Green Energy ज़्यादा से ज़्यादा डेवलप करने का, आप लोगों को पता है। तो भैया ये Green Energy जो भी डेवलप करेंगे इसको बेचेंगे कहाँ पे? तो बेचने के लिए एक्सचेंजेस चाहिए। अगर अलग-अलग एक्सचेंजेस अलग-अलग रेट निकालेंगे तो सभी लोगों को यहाँ पे परेशानी होने वाली फ्यूचर में। और यही लॉन्ग टर्म का पर्सपेक्टिव गवर्नमेंट ने सोच के एक ऐसा मैकेनिज्म बना रही है कि सभी इलेक्ट्रिसिटी की जो रेट है एक जैसे रहें और इसी मैकेनिज्म को लाने के लिए मार्केट कपलिंग जो है लाया जा रहा है। तो इस न्यूज़ के चलते ऐसा माना जा रहा है कि IEX का जो मार्केट शेयर है वो डाउन होगा और उसी के चलते प्रेशर है शेयर के अंदर, केवल इस न्यूज़ के चलते। अभी आफ्टर इफेक्ट क्या होगा मार्केट कपलिंग का, वो तो भैया जब मार्केट कपलिंग लागू होगा, अभी बताया जा रहा है कि गवर्नमेंट इंस्ट्रक्ट कर रही है कि एफ वाई ट्वेंटी फाइव में मार्केट कपलिंग को लागू करो। भैया अगर एफ वाई ट्वेंटी फाइव में लागू होता है और उसके बाद क्या आफ्टर इफेक्ट्स आते हैं तब एक्चुअल इफेक्ट्स पता लगेंगे IEX SHARE के अंदर। लेकिन अभी तक यह अजम्पशन लगाया जा रहा है कि ये IEX के लिए अच्छा नहीं होगा, जिसके चलते शेयर के अंदर क्या है गिरावट देखने के लिए मिली। ये केवल और केवल अभी तक अजम्पशन लगाए जा रहे हैं। अठारह हज़ार करोड़ रुपए का मार्केट कैप है IEX का, 50 का आर ओ सी, 37 का आर ओ ई, डेट मात्र 10 करोड़ का और कैश इक्विवेलेंट एक सौ पिचासी करोड़ के। मैं कहता हूँ एक दमदार कंपनी है जिसका DIVIDEND यील्ड है 1.16 परसेंटेज का। अगर कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ देखेंगे पिछले 5 साल की तो ये है 12% की, और 5 साल की जो है कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ तो सोलह परसेंट के। तो कंपनी के आंकड़े अच्छे हैं, कंपनी का बिजनेस अच्छा है। केवल और केवल एक अजम्पशन के चलते अगर आप इस तरह के शेयर को बेचते हैं तो मेरे हिसाब से बेवकूफ़ी होगी। मैं कोई ये बाई और सेल रिकमेंडेशन यहाँ पे नहीं दे रहा हूँ, केवल और केवल एजुकेशनल पर्पज़ के लिए बना रहा हूँ। लेकिन मैं आप लोगों को ये समझाना चाहता हूँ कि किसी न्यूज़ के चलते जब तक कि वो कंफर्म ना हो जाए, उसके आफ्टर इफेक्ट्स ना आ जाए, आप लोगों को जो है घबराना नहीं चाहिए मार्केट के अंदर। और साथ ही साथ फ्रेश बाइंग भी इस तरह के शेयर्स में नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अटकलें जब तक बनी रहेंगी, क्लेरिफिकेशन नहीं आएगा, तब तक यहाँ से दूर रहना चाहिए। एफ I I के पास ग्यारह प्रतिशत शेयर हैं, डी I I इकतीस प्रतिशत और पब्लिक के पास फिफ्टी सिक्स परसेंटेज की शेयर होल्डिंग है। सबसे खास बात, लेटेस्ट क्वार्टर में D I I F I I ने दोनों ने शेयर होल्डिंग इंक्रीज की है। टॉप लाइन चार सौ उनपचास करोड़ रुपए का दो हज़ार चौबीस में, three seventy nine crore rupees का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। बात करते हैं यहाँ पे नेट प्रॉफिट जो कि three hundred and forty one crore rupees का रहा है। इंडियन एनर्जी एक्सचेंज पिछले एक साल के दौरान अगर आज की गिरावट हटा दी जाए तब भी 61 परसेंटेज के रिटर्न्स दिए, अच्छे खासे रिटर्न्स। आज ज़बरदस्त गिरावट देखने के लिए न्यूज़ के चलते, लेकिन अगर आप एक ट्रू इन्वेस्टर हैं तो आप लोगों को कंपनी के फंडामेंटल्स ज़रूर पढ़ने चाहिए, ना कि न्यूज़ बेस्ड आप लोगों को डिसीजन लेना चाहिए। दूसरा शेयर आप लोगों को बताना बताना चाहूँगा दोस्तों, ये है सोलर प्रोडक्ट बनाती है, ईवी चार्जर बनाती है, पावर बैकअप जो है प्रोडक्ट बनाती है और कंपनी का नाम है सर्वोटेक पावर सिस्टम्स लिमिटेड। अब बहुत सारे लोग कहेंगे कि कंपनी का नाम हमें पता नहीं लगा। अगर आप वीडियो को अच्छे से सुनते हैं, देखते हैं तो आप लोगों को पता लग जाएगा। ईवी चार्जर की मैन्युफैक्चरिंग कर रही है कंपनी, सोलर इन्वर्टर है, सोलर पैनल्स हैं, सोलर बैटरीज हैं और साथ ही साथ AC charger, DC chargers, servo stabiliser हैं, एलईडी के फील्ड में डोमेस्टिक एलईडी, ऑक्सीजन कंसंट्रेशन है, अलग अलग फील्ड में कंपनी काम कर रही है। लेकिन अगर Green Energy फील्ड टोटली बात की जाए तो Green Energy में कंपनी जो है अच्छी खासी लगी हुई है, क्योंकि सोलर ईपीसी एंड सॉल्यूशंस भी कंपनी प्रोवाइड करती है। क्लाइंटेल इस छोटी सी कंपनी की अगर आप लोग देखेंगे तो I O C L, B P C L, I H B, Nayara energy है, डेमलर है, मतलब बहुत सारी कंपनियां जो इसकी ये मान लीजिए क्लाइंट हैं। कंपनी का जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है चार हज़ार दो सौ अस्सी करोड़ रुपए का। आज कंपनी अपने 52 वीक के हाई पे ट्रेड कर रही है। वहीं बात करते हैं कंपनी के आर ओ सी ई की, ग्यारह परसेंट रिटर्न इक्विटी, दस प्रतिशत का प्रॉफिट ग्रोथ नेगेटिव में है with comparison to previous years. Debt अस्सी करोड़ का और कैश इक्विवेलेंट सिक्सटी करोड़ रुपीस के हैं। बात करते हैं कंपनी के टॉप लाइन तीन सौ छः करोड़ का, ऑपरेटिंग प्रॉफिट बीस करोड़ का है। बात करते हैं यहाँ पे कंपनी के नेट प्रॉफिट की जो कि ग्यारह करोड़ रुपए का है, तो कंपनी अच्छा काम कर रही है। पिछले पाँच सालों के दौरान कंपनी का सेल्स ग्रोथ है कंपाउंडेड ट्वेंटी एट परसेंटेज और कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ है थर्टी वन परसेंटेज का। शेयर होल्डिंग पैटर्न यहाँ पे खास है क्योंकि प्रमोटर के पास फिफ्टी नाइन परसेंटेज यहाँ पे जो है F I I five point five three percentage और पब्लिक के पास थर्टी फोर परसेंटेज की शेयर होल्डिंग है। सर्वोटेक पावर सिस्टम्स लिमिटेड मान लीजिए 2021 में ये शेयर मात्र ढाई रुपये का था, अभी एक सौ इक्यानवे पे है। एक ज़बरदस्त शेयर है, लेकिन अभी अपने 52 वीक के हाई पे है। हाँ, Green Energy फील्ड में काम कर रही है। इस तरह के शेयर्स को जो हैं आप अपने वॉच लिस्ट में ज़रूर ऐड कीजिए और स्टडी कीजिए कि पिछले तीन से चार सालों में इस कंपनी ने ऐसा क्या किया है, ऐसा क्या कर रही है कि जो इतना ज़बरदस्त ये इंक्रीज़ यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है इसके शेयर प्राइस के अंदर। लेकिन हाँ, एक चीज़ मैं ज़रूर कहूँगा, इसका प्राइस टू अर्निंग रेशियो बहुत हाई है, ये चीज़ ज़रूर आप लोगों को स्टडी करनी चाहिए। तो दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि कैसा लगा ये वीडियो, कैसी लगी इन्फॉर्मेशन, कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।